रूस के PM का एलान दस बच्चे पैदा करो पाओ इनाम दस बच्चे पैदा करने पर 13 लाग दस बच्चों की माँ को मिलेगा सम्मान जानिये क्या है पूरा मामला रूस यूक्रेन के बीच चल रहे विवात को लंबा समय हो गया है लेकिन इसमीच रूस से एक ऐसी खबर सामने आई है जो आपको हैरान कर देगी जी हाँ रूस की और से एलान किया गया है कि 10 बच्चे पैदा करने वाले को 13 लाग रुपई का इनाम दिया जाएगा रूस के राष्टपती बलादीमीर पुतिन ने देश की जनसंख्या बढ़ाने के लिए एक अनोखे ओफर का एलान किया है पुतिन के इस एलान के बाद ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा करने वाली महिलाओं को इनाम दिया जाएगा इसके अलाबा उन्हें सम्मानित भी किया जाएगा उनके इस एलान के बाद कई तरह के सवाल उठने लगे है तरसल राष्टपती पुतिन के सामने रूस की जनसंख्या को ले कर एक बड़ी चिंता है देश की जनसंख्या लगातार कम होती जा रही है ऐसे में इस संकट का मुकाबला करने के लिए पुतिन ने महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा बच्चा पैदा करने के लिए इनाम देने की योजना तैयार की है इसके तहट दस बच्चे पैदा करने वाले को एक अरब रूबल यानि की करीद 13 लाग रुपए का इनाम दिया जाएगा पुतिन ने एलान किया है कि दस बच्चे पैदा करने वाली महिलाओं को एक अरब रूबल इनाम के साथ साथ मदर हीरोईन के नाम का अवार्ड भी मिलेगा आपको बता दें ये अवार्ड दुतिय विश्वयुत के दोरान भी दिया जाता था साल 1991 में सोवियत संग के तूट जाने के बाद रूस ने इस अवार्ड को देना बंद कर दिया था पुतिन ने ये एलान ऐसे समय में किया है जब रूस में कोरोना के मामले इस साल मार्च के महीने के बाद सबसे ज्यादा सामने आये हैं जबकि उक्रेन युद्ध में करीब 50,000 सेनिकों की मौत का अनुमान माना जा रहा है डॉक्टर मैथर्स का कहना है कि पुतिन का मानना है कि बड़े परिवार वाले लोग ज्यादा देशवक्त होते हैं इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए